नमस्कार, आप देख रहे हैं Jan Sandesh Times और मैं हूं आपके साथ आकिब मिराज खान। 2024 लोकसभा चुनाव के पहले चरण का मतदान हो चुका है। देश की 102 लोकसभा सीटों पर मतदान हुआ, जिसके बाद अब तमाम पार्टियों ने बयानबाजी तेज कर दी है। हम बात करें इस वक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक बयान जो है वो काफ़ी वायरल हो रहा है, जिसमें उन्होंने दावा कराया है कि पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने ये बयान दिया था कि देश की संपत्ति पर माइनॉरिटी यानी अल्पसंख्यकों का पहला हक है। हमारे साथ बात करने के लिए आर्यन मिश्रा हैं, युवा नेता हैं कांग्रेस के और चर्चित चेहरा हैं और अपने बयानों से जाने आते हैं। आर्यन मिश्रा, स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आकिब जी। लोकसभा का चुनाव पीक पे है, पहले फेज का चुनाव हो चुका है, चरण पूरा हो चुका है।
जी। जी।
जो कल प्रधानमंत्री का भाषण आया है सामने, ये स्पष्ट रूप से संदेश दे रहा है कि प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी बौखलाई है, डर चुकी है, सहम गई है।
जी।
जो पहले फेज के चुनाव में जनता ने स्पष्ट संदेश दे दिया है कि India गठबंधन भारी बहुमत से जीतने जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी के जुमलों का सफाया करने जा रहा है। प्रधानमंत्री ने कल कहा है कि पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने कहा था कि पहला हक देश की संपत्ति पर मुसलमानों का है। तो ये मैं आपके चैनल के माध्यम से स्पष्ट करना चाहता हूं कि देश के प्रधानमंत्री झूठे हैं। ये बयान मनमोहन सिंह जी का नहीं है। मनमोहन सिंह जी ने कहा था, 9 दिसंबर 2006 का बयान है, उन्होंने कहा था कि देश में पहला हक जल, सिंचाई, जाति जनगणना और ग्रामीण का विकास, ग्रामीण में बड़ा निवेश हो, तमाम रोडों पर निर्माण हो, हाईवे का निर्माण हो, जातिगत जनगणना, एस सी एस टी, अल्पसंख्यक, महिला, सबका अधिकार है। लेकिन प्रधानमंत्री ने जो तुष्टिकरण की राजनीति करी है, जो देश को तोड़ने की राजनीति करना चाहते हैं, कि ये चाहते हैं कि चुनाव हिंदू मुसलमान पर हो, भारत पाकिस्तान पर हो, मंदिर मस्जिद पे हो और वेज नॉन वेज पे चुनाव हो। लेकिन देश की जनता पूरी तरह समझ चुकी है कि ये बयान नरेंद्र मोदी ने दिया है कल, ये इनकी बौखलाहट को दर्शाता है कि कहीं भी मनमोहन सिंह ने नहीं कहा था कि देश पे का पहला संपत्ति का हक मुसलमानों का है, अल्पसंख्यकों का है। ये पूरी तरह से गलत है, निराधार है, इसका कोई सबूत नहीं है।
लेकिन अभी पहले चरण का मतदान हुआ है, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी और तमाम जो दल हैं वो दावा कर रहे हैं कि इस बार जो है हमारी सरकार बन रही है। जैसे एनडीए गठबंधन है वो भी दावा कर रहा है कि हमने 400 पार का नारा दिया था, वो पहले ही चरण से ये साफ हो गया है कि भारतीय जनता पार्टी को विजय प्राप्त होने जा रही है।
देखिए, 400 पार का नारा देना और 400 पार सीटें लाना बहुत अंतर है उसमें आकिब जी।
जी।
400 पार ये सीटों की बात नहीं कर रहे हैं, इनका मतलब है कि अगर ये सरकार बनाएंगे, तीसरी बार नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बनेंगे तो 400 पार का पेट्रोल मिलेगा आपको, 400 पार की दाल मिलेगी आपको।
जी। जी। जी।
ये सीटों की बात नहीं कर रहे हैं। और किन आधारों पर सीट की बात कर रहे हैं मुझे बताएं।
ये कहते हैं एक वोट राम के नाम, हम कहते हैं एक वोट काम के नाम। आप देखिए, एक कांग्रेस, एक तरफ कांग्रेस पार्टी का घोषणा पत्र है और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी का जुमला पत्र है। कांग्रेस पार्टी के मैनिफेस्टो में साफ स्पष्ट किया गया है कि सरकारी नौकरी 30 लाख दी जाएंगी। भारतीय जनता पार्टी के जुमले पत्र में इसका कोई जिक्र नहीं है। एमएसपी की कानून गारंटी बनाएंगे, कांग्रेस पार्टी के घोषणा पत्र में है, भारतीय जनता पार्टी के जुमला पत्र में इसका कोई जिक्र नहीं है। किसानों का कर्ज माफ होगा, कांग्रेस पार्टी के संकल्प पत्र में है, भारतीय जनता पार्टी के जुमला पत्र में इसका कोई जिक्र नहीं है। मणिपुर में शांति स्थापित करेंगे, कांग्रेस ने कहा है, भारतीय जनता पार्टी ने इसका कोई जिक्र नहीं किया। महिलाओं को हर, हर महिला को 1 लाख रुपए खाते हर साल का देंगे, भारतीय जनता पार्टी के जुमला पत्र में कोई जिक्र नहीं है। तो ये बताना आपको पड़ेगा ना कि एक तरफ जुमला पत्र है, एक तरफ न्याय पत्र है, घोषणा पत्र है, एक तरफ राहुल गांधी के वादे हैं, दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी के जुमले हैं।
लेकिन उनका जो मैनिफेस्टो है, जिसको संकल्प पत्र कहा जाता है या इस बार मोदी की गारंटी कहा जा रहा है, उसमें जो तमाम इनकी योजनाएं थी जैसे उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना और राशन, उसको वो कंटिन्यू रखेंगे और उसमें बढ़ोतरी भी करेंगे,
बढ़ोतरी करेंगे। ठीक बात है, 2014 का संकल्प पत्र उठाएं, 2019 का संकल्प पत्र उठाएं, जो वादे उन्होंने किए थे उसमें से 5 वादे अगर पूरे करके दिखा दिए हो तो हम वोट देने को तैयार हैं।
जी।
कोई वादा पूरा नहीं किया है। सिर्फ चुनाव बहुत अच्छे से जा रहा था, चुनाव अच्छा चल रहा था, बेरोजगारी पर, महिला सुरक्षा पर, किसानों की फसल के दाम पर वोट जनता वोट कर रही थी, लेकिन प्रधानमंत्री के जो भाषण आया है वो स्पष्ट रूप से संदेश है कि ये घबरा गए हैं। ये चाहते हैं कि देश में हिंदू मुसलमान हो, हिंदू एक तरफ हो, मुसलमान एक तरफ हो, खाई पैदा करना चाहते हैं।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी के तमाम जो नेता हैं वो कहते हैं कि चाहे उज्ज्वला योजना हो, चाहे प्रधानमंत्री आवास योजना हो, करोड़ों लोग ने इससे फायदा उठाया है और हर वर्ग के लोगों ने फायदा उठाया है।
मैं एक युवा हूं, मैं इनसे पूछना चाहता हूं, इन्होंने कहा था हर साल 2 करोड़ युवाओं को रोजगार देने का वादा, 10 साल में 20 करोड़ रोजगार कहां है?
हम्म। जी।
इन्होंने कहा था किसानों की आय को दुगनी करने का वादा कहा था। जब किसान बॉर्डर में बैठते हैं, दिल्ली बॉर्डर में बैठते हैं, तो यही प्रधानमंत्री कहते हैं खालिस्तानी है, पाकिस्तानी है, ये देश विरोधी लोग हैं। आप बताइए, चुनाव के समय पे आप उन्हीं को बरगलाते हैं, उन्हीं से वोट लेते हैं, और जब चुनाव चला जाता है तो आप उनको खालिस्तानी पाकिस्तानी कहते हैं। ये तमाम सांसदों का बयान आता है जिससे देश में एक ऐसा माहौल पैदा हो जाता है जिसमें हिंदू मुसलमान आपस में लड़ने लगते हैं, भारत पाकिस्तान होने लगता है, मंदिर मस्जिद होने लगता है।
तो आप आरोप लगा रहे हैं कि पोलराइज करने की कोशिश हो रही है।
निश्चित रूप से 100% आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूं कि देश के प्रधानमंत्री चुनाव को पोलराइज करना चाहते हैं, लेकिन देश की जनता ने कह दिया है, स्पष्ट रूप से कह दिया है कि पहले चरण हो चाहे आखिरी चरण हो, India गठबंधन के साथ वो खड़ी है और नरेंद्र मोदी के जुमले को हटाने जा रही है।
उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने भी दावा करा है कि पहले चरण के मतदान से यह साफ हो गया है कि देश में एक बार फिर से मोदी सरकार बनने जा रही है।
तो ब्रजेश पाठक जी डिप्टी सीएम है उत्तर प्रदेश के, मुझे बताएं जो वादे उन्होंने किए थे। आज मैंने अखबार में पढ़ा है कि केजीएमयू में एक मरीज को इलाज न मिलने से मौत हो गई। पहले अब वो स्वास्थ्य मंत्री हैं शायद, उनको पहले अब स्वास्थ्य की सुविधा देखनी चाहिए, बयान देने से कुछ नहीं होगा। एक तरफ कंगना रनौत चुनाव लड़ रही है जिनको पता ही नहीं कि देश के पहले प्रधानमंत्री का नाम क्या है।
तो ये नरेंद्र मोदी का परिवार है जिनको ज्ञान भी नहीं है और झूठ भी बोलना है। ज्ञान की कोई सीमा नहीं होती है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी किसी भी नेता या कार्यकर्ता से पूछो कि नरेंद्र मोदी के पांच काम गिना दो तो पहले काम राम मंदिर होगा उनका, दूसरा काम होगा मंदिर मस्जिद होगा, हिंदू को एकजुट किया है, हिंदुत्व की सरकार है, देश का राष्ट्रपति हिंदू है, देश का प्रधानमंत्री हिंदू है, तमाम राज्यों के मुख्यमंत्री हिंदू हैं, आज फिर भी हिंदू खतरे में है। ये साफ तौर से स्पष्ट है कि ना हिंदू खतरे में है ना मुसलमान खतरे में है, हमारा देश खतरे में है।
एक सवाल और रहेगा, कांग्रेस ने जो घोषणा पत्र जारी करा है उसका नाम न्याय पत्र रखा है, तो क्या भारतीय जनता पार्टी के कार्यकाल में न्याय नहीं मिला है क्या लोगों को, जो आपने न्याय पत्र नाम रखा है अपने घोषणा पत्र का?
बिल्कुल न्याय मिला है, मणिपुर की महिलाओं को न्याय मिला है, आपने देखा नहीं क्या? आपने उन महिला पहलवानों को न्याय मिलते नहीं देखा क्या, जिन्होंने मजबूरन कुश्ती को संन्यास देते हुए कहा है कि मैं मजबूरन होते हुए कुश्ती को संन्यास दे रही हूं। यह है भारतीय जनता पार्टी का न्याय। एक तरफ न्याय है, एक तरफ अन्याय है। हम लोग न्याय के साथ हैं, लोग अन्याय के साथ हैं। जनता को तय करना है कि उसको पांच किलो राशन चाहिए कि अपने बच्चों के लिए अच्छे भविष्य की नौकरी चाहिए।
आर्यन जी, भारतीय जनता पार्टी ने कहा है कि हम एक छोर से दूसरे छोर तक, आखिरी व्यक्ति तक हम विकास की डोर जो है वो पहुंचा रहे हैं। गांव-गांव तक जो सड़कें हैं वो बन चुकी हैं, चाहे वो नेशनल हाईवे हो, चाहे एक्सप्रेसवे हो वो, और चाहे पुल हो, हाँ। उनका देख सकते हैं आप कनेक्टिविटी कितनी बेहतर हो गई है।
आपने कहा कि आखिरी व्यक्ति तक भारतीय जनता पार्टी का सब कुछ पहुंच चुका है, विकास पहुंच गया है।
विकास पहुंच गया।
पहला व्यक्ति नरेंद्र मोदी है, आखिरी व्यक्ति अडानी है। बस इतना स्पष्ट है, इतना ही कहना चाहेंगे इस बात पे कि पहले व्यक्ति नरेंद्र मोदी जी हैं और आखिरी व्यक्ति अडानी जी हैं, अंबानी जी हैं, जिनको ये विकास देना चाहते हैं। विकास में बहुत महत्वपूर्ण योजना अडानी जी के और अंबानी जी के हाथों में है देश की। एक तरफ देश की अस्सी परसेंट जनता है, एक तरफ बीस परसेंट जनता है। अस्सी परसेंट जनता के साथ अन्याय हो रहा है, बीस परसेंट जनता के साथ न्याय हो रहा है। तो देश की जनता 2024 में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से पूछना चाहती है कि जो वादे आपने किए थे अपने संकल्प पत्र में, वो आपने पूरे किए हैं कि नहीं। तमाम वीडियो आपने देखी होगी कि भारतीय जनता पार्टी अगर किसी के द्वार पर जा रहे हैं, उनके नेता कार्यकर्ता जा रहे हैं, तो जनता वहां की खदेड़ के भगा रही है।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी को तो हिंदूवादी सरकार माना जाता है। राम मंदिर का निर्माण करा, धारा 370 हटा दी, यूसीसी लागू कर दिया, उत्तराखंड में एनआरसी लागू करेंगे, तमाम वादे जो है पूरे तो हो रहे हैं जो उन्होंने करे हैं।
अच्छा, तो जो जो किसान धरने पर बैठे थे दिल्ली बॉर्डर पे, क्या वो हिंदू नहीं थे? कि जो महिला कुश्ती की पहलवान जो बैठी थी, क्या वो हिंदू नहीं थी? जो मणिपुर में महिलाओं को नंगरस किया जा रहा है, क्या वो हिंदू नहीं है? तो ये ढकोसलेबाजी है। हिंदू मुसलमान कराना चाहते हैं देश में। पूरे देश में लगभग देश के प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री प्रदेशों के हिंदू हैं, प्रधानमंत्री हिंदू हैं, उपराष्ट्रपति हिंदू हैं, राष्ट्रपति हिंदू हैं। आप देखिए कि अभी थोड़े दिन पहले एक तस्वीर आई थी कि प्रधानमंत्री जी बैठे हैं और दलित राष्ट्रपति खड़ी है। ये दलित का अपमान है। साफ तौर से स्पष्ट करना चाहता हूं कि दलितों का अपमान ये सरकार कर रही है, ये पिछड़ों का अपमान कर रही है। ये सिर्फ झूठ, झूठे जुमले पर, झूठे वादों पर अपनी सरकार को बचाना चाहते हैं। लेकिन देश की जनता ने स्पष्ट संदेश दे दिया है कि 2024 में देश का दूल्हा सच के तैयार हो चुका है, India गठबंधन का दूल्हा सच के तैयार हो चुका है।
कौन है दूल्हा India गठबंधन का?
दूल्हे का नाम राहुल गांधी है।
दूल्हे का नहीं, सब पार्टी
दूसरी पार्टी तो मानने को तैयार नहीं, वो अपना मैनिफेस्टो लागू कर रही हैं, वो अपने आप को प्रधानमंत्री का चेहरा भी बता रहे हैं।
नहीं नहीं, ऐसा किसी ने नहीं कहा कि मैं प्रधानमंत्री का दावेदार हूं, लेकिन जो पूरे देश को अगर किसी ने पैदल नापने का कार्य किया है, हर वर्ग के साथ अगर कोई खड़ा है तो राहुल गांधी खड़े हैं। आप देखिए सर,
तो आप ये मानते हैं जो तमाम पार्टी India गठबंधन में जुड़ी हैं वो ये मानने को तैयार हो जाएंगी कि राहुल गांधी प्रधानमंत्री के चेहरे हैं?
निश्चित रूप से आप देखिएगा 4 जून को India गठबंधन के लोगों को, सदस्यों को भारी बहुमत मिलेगी और हम लोग सरकार बनाएंगे और India गठबंधन राहुल जी को प्रधानमंत्री पद का दावेदार घोषित करेगा।
अच्छा, राहुल गांधी किस आधार पे कह रहे हैं कि एनडीए की 150 से ज़्यादा सीटें नहीं आएंगी, किस आधार पे? क्योंकि वो भी दावा कर रहे हैं।
झूठ जुमला, झूठ जुमला, जिस तरह भारतीय जनता पार्टी ने जुमले फैलाए हैं, झूठ को परोसा है थालियों में, उस आधार पर राहुल जी कह रहे हैं कि एक तरफ सच है, एक तरफ झूठ है। एक तरफ राहुल गांधी की गारंटी है, एक तरफ नरेंद्र मोदी का जुमला है, एक तरफ एकता है, एक तरफ बंटवारा है। तो यह स्पष्ट है ना, राहुल गांधी देश की एकता के साथ खड़े हैं, देश को जोड़ने का कार्य वो करते हैं। ये डंडे से तोड़ेंगे, हम झंडे से जोड़ेंगे, ये हमारा न्याय पत्र कहता है। राहुल जी ने मणिपुर से महाराष्ट्र हो चाहे कश्मीर से कन्याकुमारी हो, जो भारत को पैदल नापने का कार्य किया है, ये किसी नेता में दम नहीं है। प्रधानमंत्री, मैं आपको चैनल के माध्यम से दावा करता हूं, 10 किलोमीटर पैदल नहीं चल पाएंगे। और राहुल गांधी ने हजारों किलोमीटर सारी सुख सुविधा को छोड़कर, वो भी एक बड़े परिवार के हिस्सा है, वो भी चाहते तो ना करते, लेकिन इस देश को जोड़ने का कार्य अगर किसी ने किया है तो राहुल गांधी ने किया है। हर वर्ग को साथ ले चलने का कार्य किसी ने किया तो राहुल गांधी ने किया है।
तो भारत जोड़ो न्याय यात्रा या भा-, भारत जोड़ो यात्रा जो करी थी पहले चरण में, उससे क्या राहुल गांधी की जो छवि है देश में, जिस तरीके की छवि बनाई गई थी राहुल गांधी की, क्या वो बदल पाए हैं?
जी निश्चित रूप से बदली है छवि। जो गोदी मीडिया और जो भारतीय जनता पार्टी के व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के कार्यकर्ता हो, जो उन्होंने कहा था कि राहुल जी को समझ नहीं है और राहुल जी अच्छे बयान नहीं दे पाते हैं, आज वही लोग कह रहे हैं कि राहुल गांधी सबसे अच्छे नेता उभर उभर के आए हैं। मतलब राहुल जी पहले भी अच्छे थे, राहुल जी आज भी अच्छे हैं और जीवन अच्छे रहेंगे, क्योंकि वो एक ईमानदार, एक सच्चा नेता है इस देश का, जिसके अंदर कोई भी नफरत वाली चीज नहीं है, कोई भी घृणा वाली चीज नहीं है। इस देश को जोड़ने और इस देश को, भारत को और खूबसूरत बनाने का कार्य अगर कोई करेगा तो सिर्फ राहुल गांधी कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता।
जिस तरीके से विपक्षी नेताओं के ऊपर और कांग्रेस के, कांग्रेस पार्टी के खातों के ऊपर कार्रवाई करी गई थी, तो क्या इससे डर तो नहीं है आप लोगों के अंदर कि एक बार कहीं भाजपा की सरकार पलट के फिर से आ जाती है तो कहीं ना कहीं विपक्ष का अस्तित्व समाप्त हो जाए या खतरे में रहे?
तो देखिए, नहीं देखिए, कांग्रेस पार्टी हो या विपक्ष के तमाम राजनीतिक दल हो, वो उनकी सिर्फ कांग्रेस पार्टी की विचारधारा नहीं है, कांग्रेस पार्टी एक पार्टी नहीं है, कांग्रेस पार्टी देश है, परिवार है, हर वर्ग के लोग इसमें शामिल होते हैं।
जी। जी।
अगर इस देश में संकट आया है तो कांग्रेस पार्टी का कार्यकर्ताओं ने बलिदान दिया है, शहीद हुए हैं देश के लिए। मुझे बताएं आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी का इस देश की आजादी में क्या योगदान है?
उन्नीस की बनी हुई पार्टी बताएगी कि राष्ट्रवादी कौन है? ये राष्ट्रवाद का सर्टिफिकेट हमें देंगे। बावन साल तक आरएसएस ने अपने कार्यालय पर भारत का झंडा नहीं फहराया और ये राष्ट्रवाद का सर्टिफिकेट हम लोग को देंगे आज। तमाम कुर्बानियां कांग्रेस पार्टी के नेताओं ने, कार्यकर्ताओं ने दी है आजादी के समय पर और देते आए, समय समय पर देते आए हैं। गांधी परिवार ने तमाम कुर्बानियां दी हैं और उसके बाद भी हंसते खेलते इस देश की सेवा के लिए तैयार है, चाहे वो सोनिया जी हो, चाहे वो राहुल जी हो, चाहे वो प्रियंका जी हो। आज भी बिना डरे इस मजबूती से, इस संकल्प के साथ आगे बढ़ रहे हैं कि हमें राजीव जी के, हमें इंदिरा जी के, हमें नेहरू जी के सपने को साकार करना है। एक तरफ गांधी की विचारधारा है, एक तरफ गोडसे की विचारधारा है। गांधी की विचारधारा कहती है कि इस देश में हिंसा नहीं होनी चाहिए, इस देश में एक प्यार का माहौल होना चाहिए, मोहब्बत का माहौल होना चाहिए। और गोडसे की विचारधारा कहती है कि झुक जाओ, माफी मांगो, एक तरफ नफरत है। तो ये गोडसा, गोडसे की विचारधारा है, गांधी की विचारधारा है। हम गांधी के सिपाही हैं, हम मजबूती से आखिरी दम तक, आखिरी सांस तक इस देश के, इस देश के लोकतंत्र को, इस देश के संविधान को बचाने का प्रयास करेंगे। और ये कहते हैं कि 400 पार ये क्यों लाएंगे? ये तमाम नेताओं के बयान सामने आ रहे हैं कि 400 पार सीटें लाएंगे तो इसका संविधान बदल देंगे। भीमराव अंबेडकर के संविधान को कुचलने का कार्य जो दिन प्रतिदिन कर रहे हैं और स्पष्ट रूप से इतनी ये लोग नफरत फैला रहे हैं कि ये संविधान को बदलने का कार्य करेंगे। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से स्पष्ट करना चाहता हूं कि किसी में ताकत नहीं है संविधान को बदल दे। भीमराव अंबेडकर का संविधान देश में था, है और रहेगा। उसी के पदचिन्हों पर हम चले थे और चलेंगे। नहीं चाहिए किसी का और का संविधान। बहुत अच्छा संविधान लिखा है, सभी को अधिकार है। नहीं चाहिए आरएसएस का और भारतीय जनता पार्टी का संविधान। ये कौन होते हैं संविधान को बदलने वाले? ये लोकतंत्र को कुचलने वाले लोग हैं, ये देश को तोड़ने वाले लोग हैं, हम देश को जोड़ने वाले लोग हैं।
ठीक है आर्यन जी, बहुत बहुत शुक्रिया आप हमसे बात करने के लिए आए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और जिस तरीके से आर्यन मिश्रा का दावा है कि इस बार देश में India गठबंधन की सरकार बनेगी और देश का दूल्हा जो होगा वो राहुल गांधी होंगे, मतलब प्रधानमंत्री जो होंगे वो राहुल गांधी होंगे। अब देखना ये होगा India गठबंधन में दूल्हे की जो कमी थी क्या वो राहुल गांधी पूरा कर पाएंगे। देखते रहिए ऐसे ही तमाम खबरों के लिए Jan Sandesh Times.